समान अध्ययन में एक बहुत बड़ी विषय वस्तु है आपका, वो है भारत का इतिहास, इंडियन हिस्ट्री। और सच में देखें तो भारत का इतिहास बहुत व्यापक है, बहुत विस्तृत है। भारत के इतिहास से IAS हो, UPPSC का एग्जाम हो, बिहार पीसीएस का एग्जाम हो, MPPSC का एग्जाम हो, जेपीएससी का एग्जाम हो, राजस्थान पीसीएस का एग्जाम हो, RAS का एग्जाम हो, छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग का एग्जाम हो, या फिर उत्तराखंड लोक सेवा आयोग का एग्जाम हो, या कोई भी एक दिवसीय एग्जाम हो, या फिर जो कर्मचारी चयन आयोग है, या कोई भी परीक्षा, जितनी भी परीक्षाएं, सभी से इतिहास पूछा जाता है। ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सभी के पाठ्यक्रम के सभी के सिलेबस में ये टॉपिक दिया गया है। तो IAS के एग्जाम से लेकर के विभिन्न राज्य लोक सेवा आयोगों के एग्जाम और अन्य सभी एग्जाम में इतिहास से लगातार प्रश्न पूछे जाते हैं। इतिहास में कई टॉपिक ऐसे हैं जिन टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं और कई टॉपिक ऐसे हैं जो आप बार-बार पढ़ते हैं और आपसे भूल जाते हैं, आपको याद नहीं रहते हैं। तो क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में मैं आप सभी को याद कर लीजिए सीरीज के अंतर्गत ये पूरे के पूरे आज कई सारे क्वेश्चंस में इतिहास के आप लोगों को करवाऊंगा। आप लोगों का काम सिर्फ इतना होना चाहिए कि मेरे साथ आप इसमें पार्टिसिपेट करें। इसमें जो मैं अतिरिक्त जानकारी आपको दे के जाऊं उसे आप नोट कर लें, लिख लें और याद करते चलें। इस सेशन को दोबारा देखने की आपको ज़रूरत ही ना पड़ेगी, इतने बेहतर तरीके से मैं आपको समझाने का प्रयास करूंगा। तो आज बहुत सारे तथ्य आपके सामने आने वाले हैं। ये ऐसे तथ्य होंगे जो बार-बार पूछे गए हैं और ऐसे तथ्य हैं जो बार-बार पूछे जाने की प्रबल संभावना है, और ये ऐसे टॉपिक हैं जो आपको भूल जाते हैं। तो आज इतिहास के वे टॉपिक आपको याद करवाऊंगा जो आप सभी को भूल जाते हैं और हमेशा पूछे जाते हैं, ठीक है। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। आपके सामने एक क्वेश्चन है, ये, ये जो टॉपिक है पूरा, ये है कांग्रेस से पहले स्थापित जितनी भी राजनीतिक संस्थाएं थी जिन्होंने भारत के आज़ादी को लेकर या भारत में विभिन्न सुधारों को लेकर के प्रयास किया। तो 1800, देखिए, ब्रह्म समाज एक राजनीतिक संस्था थी ऐसा नहीं कह सकते, वो सामाजिक और धार-, धार्मिक उत्थान की संस्था थी ब्रह्म समाज। चाहे ब्रह्म समाज हो, प्रार्थना समाज हो, आर्य समाज हो, रामकृष्ण परमहंस मिशन हो, ये जितनी भी संस्थाएं थी ये सामाजिक और धार्मिक सुधार को लेकर के थी। लेकिन कांग्रेस से पहले यानी 1885 से पहले कांग्रेस कब बनी आपकी? 28 दिसंबर 1885 को कांग्रेस का पहला अधिवेशन हुआ था और वही अधिवेशन का दिन ये कहते हैं कि कांग्रेस की स्थापना उसी दिन मानी जाती है, ठीक है, ए ओ ह्यूम के द्वारा की गई थी। तो उससे पहले की राजनीतिक संस्थाएं कौन-कौन सी थी, इससे जुड़े हुए प्रश्न आपके सामने आएंगे और मैं गारंटेड कहता हूं कि आप में से अधिकांश बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे, बता नहीं पाएंगे, ठीक है। तो आज उन प्रश्नों का संकलन जो आप सभी को भूल जाते हैं, आपके सामने एक क्वेश्चन है, इसको आराम से पढ़ना है, इनका आंसर भी देने का प्रयास करना है आप सभी को, ठीक है। तो सभी छात्र आंसर भी देंगे प्रॉपर।
चलिए, पहला क्वेश्चन आपके सभी के सामने है और आप सभी इसका आंसर दीजिए। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, भारत में जिस राजनीतिक संगठन की स्थापना 1838 में हुई उसका नाम क्या है? अभी देखो, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप में से बहुतों को नहीं पता होगा और मैं आज आपको इस क्लास के माध्यम से बिल्कुल से रटवा देने वाला हूं, बिल्कुल से आपको याद करवा देने वाला हूं। ठीक है, आपका काम सिर्फ याद करना होना चाहिए। आंसर बताइए भाई, आंसर बताइए। अभी देखिए बहुत लोग सी ऑप्शन दे रहे हैं, डी भी ऑप्शन दिया गया है। राजा सिंह मुखर्जी नगर से हैं। चलिए मोस्ट वेलकम है जितने बच्चे यहाँ पे मुखर्जी नगर से जुड़े हुए हैं, प्रयागराज कटरा से जुड़े हुए हैं, मध्य प्रदेश इंदौर से जुड़े हुए हैं, राजस्थान जयपुर से जुड़े हुए हैं, पटना से जुड़े हुए हैं या अन्य क्षेत्रों से जुड़े हुए हैं, अपने घर से पढ़ रहे हैं। भारत के विभिन्न हिस्सों से जितने भी बच्चे यहाँ पे पढ़ रहे हैं सबका मोस्ट वेलकम है। बस आप पार्टिसिपेट करना है और इस पे काम करना है आप लोगों को। सब लोग यहाँ पे आंसर दे रहे हैं, बहुत सारे बच्चे हैं बी ऑप्शन दे रहे हैं। देखो कितना कंफ्यूजन है आप लोगों में, बहुत सारा कंफ्यूजन है और आज जो है आप सभी को यहाँ पे बहुत सारे कंफ्यूजन दूर होंगे। देखिए, भारत में जिस राजनीतिक संगठन की स्थापना 1838 में हुई, मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि भारत की पहली राजनीतिक संस्था का गठन 1838 में ही हुआ था और 1838 में जो ये हमारी संस्था का जन्म हुआ था इसका नाम था जमींदारी एसोसिएशन। इसको दूसरे नाम से भी जानते हैं जिसका नाम है लैंड होल्डर सोसाइटी। इसका दूसरा नाम क्या है? Land holders society. यह भारत की पहली राजनीतिक संस्था थी। इसी संस्था के द्वारा सबसे पहले संगठित तरीके से, ऑर्गेनाइज तरीके से राजनीतिक प्रयासों का शुभारंभ किया गया। इसी संस्था ने सबसे पहले राजनीतिक प्रयासों का शुभारंभ किया, शिकायतों को दूर करने के लिए संवैधानिक उपचारों का प्रयोग किया। तो यह संस्था भारत की पहली संस्था है, याद कर लीजिए, भारत की पहली संस्था है जमींदारी एसोसिएशन या लैंड होल्डर सोसाइटी। याद कर लीजिए इसको, याद कर लीजिए सभी बच्चे, लैंड होल्डर सोसाइटी भारत की पहली संस्था है। क्या है? भारत की पहली संस्था है और इसको लेकर आपको गलत नहीं करना है, ठीक है, इसको लेकर आपको गलत नहीं करना है। चलिए दूसरा नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, अगला क्वेश्चन है। अब मुझे लगता है इसमें भी आप लोग हौच-पौच हो जाएंगे, बहुत शानदार क्वेश्चन है ये, बहुत सा शानदार क्वेश्चन है। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस एक ने सन 1875 में हाउस ऑफ कॉमन्स, एक चीज यहां पे क्लियर कर देता हूं, ब्रिटेन का नाम आपने सबने, सबने सुना है, सबको पता है ब्रिटेन ही है जिसने 200 साल तक भारत में औपनिवेशिक रूल किया, औपनिवेशिक शासन किया, साम्राज्यवादी शासन किया, शोषण करके गया। तभी आज ये हालात हो गए कि आप UPPSC और IAS की तैयारी कर रहे हैं, नहीं तो आपके पास बहुत पैसा होता है ना, इतना पैसा होता कि आप तब भी तैयारी करते, ऐसा नहीं है, क्योंकि ये सब लूट ले गए।
महमूद गजनबी से शुरुआत हुई भारत को लूटने की और इसके बाद लगातार भारत की लूट होती ही रही। इससे पहले सिकंदर महान से पहले ईरानी आक्रमण हुआ था भारत में। सबसे पहले भारत में आक्रमण हुआ ईरानी आक्रमण, डेरियस का हुआ था, दारा प्रथम का, लेकिन उसने प्रभाव डाला, कल्चरल प्रभाव डाला। इसके बाद यूनानी आक्रमण हुआ, है ना, यूनानी आक्रमण सिकंदर के द्वारा हुआ। फिर इसके बाद लगातार आपके आक्रमण होते ही चले गए, एक से एक आक्रमण होते चले गए। कभी यहाँ पे शक आए, कभी कुषाण आए, कभी पल्लव आए, कभी हिंद यूनानी आए। मौर्योत्तर काल में खूब सारे आक्रांता बाहर से आए। ये जो मध्य एशिया अफगानिस्तान वाला क्षेत्र है ना, ये बहुत, आज आप तालिबान को देख रहे हैं, पहले भी यहाँ पे आक्रांता ही थे इस क्षेत्र में। ये जो आपका अफगानिस्तान, उज्बेकिस्तान, बाबर कहाँ से था? बाबर तो उज्बेक था ना, उज्बेकिस्तान से आया हुआ था। बाबर मुगल सम्राट बाबर कहाँ से था? उज्बेकिस्तान से था। लेकिन यहाँ तक भारत की संपदा इस तरीके से लूटी नहीं गई। जब अरबों का आक्रमण हुआ मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में, अरबों से पहले हूणों का आक्रमण हुआ था भारत में जब गुप्त साम्राज्य चल रहा था। इसके बाद अरबों का आक्रमण हुआ, अरबों के आक्रमण के बाद गजनबी भारत में आया और गजनबी के बाद मोहम्मद गौरी भारत में आया। गौरी भी भारत में ही बस गया, इसने भी यहाँ की संपदा को लूटा नहीं, लेकिन गजनबी यहाँ की संपदा को लगातार लूटता रहा। ईश्वर की कृपा थी कि वो 1030 में खत्म हो गया, नहीं तो और लूट ले जाता भारत को। सभी मंदिरों को टारगेट करके उसकी अपार संपदा को यहां से लेकर के गया महमूद गजनवी। इसके बाद लगातार आप देखेंगे तैमूर लंग का आक्रमण, मंगोलों का आक्रमण। मंगोल जो दिल्ली सल्तनत के टाइम पे यही आपका जो ये मध्य एशिया वाला क्षेत्र है और मंगोलिया वाला क्षेत्र है, चीन वाला क्षेत्र है, इस वाले क्षेत्र से मंगोलों का आक्रमण भारत की सीमा वाले क्षेत्र पे, उस समय इल्तुतमिश था, है ना। जलालुद्दीन मांगबर्नी का नाम आपने सुना होगा, वो भारतीय सीमाओं तक आ पहुंचा, मंगोल खदेड़ कर चंगेज खां लेकर के आ गया, लेकिन इल्तुतमिश बहुत ही दूरदर्शी शासक था। इसके बाद तैमूर अलंग का आक्रमण होता है तुगलक के टाइम पीरियड पे। फिर इसके बाद लंग के बाद जो है आपका सैयद वंश की स्थापना जो आप सुनते हैं ना खिज्र खाने की, तो ये खिज्र खां नहीं, तैमूर अलंग की देन थी कि तुगलक वंश समाप्त हुआ और सैयद वंश भारत में आया। इसके बाद भारत में लोधी के टाइम पीरियड पे फिर विदेशी आक्रांता आए, वो थे मुगल, लेकिन मुगल भारत में ही बस गए और भारत में ही इन्होंने स्थापत्य का, यहाँ पे कल्चर का, यहाँ पे रूलिंग करने का प्रण बनाया और भारतीय क्षेत्र पे ही ये रह गए। मुगलों के बाद जो है, मुगलों के टाइम पीरियड पे भी आक्रमण हुए। नादिर शाह आक्रमण करने आया, नादिर शाह भी खूब लूट के ले गया, पूरी दिल्ली उजाड़ के गया। यहाँ तक कि मुगल सम्राट का जो सिंहासन था जिसमें मुगल सम्राट बैठता था उसको भी नादिर शाह उठा ले गया, ये समझ लीजिए, है ना।
मतलब कि गद्दी ही ले गया मोहम्मद शाह रंगीला की। इसके बाद अहमद शाह अब्दाली आया, पानीपत का तीसरा युद्ध, भयंकर खतरनाक, मराठों को नेस्तना नाबूद कर दिया। देखो मौका मिलता है तो मैं जल्द ही पानीपत के मैदान से मुझे क्लास लेनी है। यदि बक्सर वाली आप लोगों ने क्लास देखी होगी, मैं बक्सर के मैदान से मैंने एक क्लास ली थी। ऐसे ही मैं सोच रहा हूं भारत में जितने भी बैटल ग्राउंड थे, हिस्टोरिकल बैटल ग्राउंड, जैसे कि आपका चौसा हो गया है ना, वैसे बक्सर के बगल में ही चौसा था, लेकिन दुर्भाग्य था हम जा नहीं पाए, रात बहुत ज़्यादा हो गई। और बक्सर में मेरे साथ एक घटना हो गई, मैं शूट कर रहा था, शूट करते करते ही मतलब उसको बहुत अच्छे से डेवलप नहीं कर रखा इन्होंने। बक्सर के जस्ट बगल पे ही आ, मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ। वैसे कोई हिस्टोरिकल साइट के तौर पे नहीं देखा जा सकता क्योंकि भारत गुलाम ही बना बक्सर से। बक्सर के वहां पे बक्सर में एक विजय स्तंभ बना के रखा है बिहार सरकार ने। मुझे नहीं समझ में आता किसका विजय स्तंभ है, भारतीयों का तो नहीं है क्योंकि इसमें तो अंग्रेजों के द्वारा शासन किया गया। तो जब बक्सर के मैदान में था तो वहां पे खूब तेज हवा चलने लगी, तूफान, मैदानी क्षेत्र है और आपको पता है कि गर्मियों में लू चलती है उत्तर भारत के मैदान पे। तो ये होली के टाइम पीरियड की बात है, उस टाइम पे मैं गया था। तभी आंख में एक बड़ा सा तिनका पड़ गया और ये समझ लीजिए उसके बाद फिर किसी तरीके से मतलब क्लास के दौरान जब आप क्लास देखोगे तो क्लास के दौरान ही आंख में कुछ पड़ जाता है। इसके बावजूद भी मैंने पूरा एक डेढ़ घंटे की क्लास ली धैर्य के साथ, संयम के साथ। ये था कि ये सूट खराब नहीं होना चाहिए। इसके बाद चौसा बगल में था, लगभग वहां से 15-16 किलोमीटर ही था, ज़्यादा दूर नहीं था चौसा। लेकिन अब दुर्भाग्य था हमारा, बदा नहीं था चौसा का मैदान। तो हम मेरा मेरा मन है कि ये जितने भी बड़े बड़े बैटल ग्राउंड थे, चाहे पानीपत हो, चाहे ये तराइन वाला क्षेत्र हो, चाहे आपका ये बक्सर तो हो ही गया, प्लासी का मैदान आपका पड़ता है बंगाल वाले रीजन पे, यहाँ पे खड़े होकर के मैं आपको क्लास कराऊं। तो पानीपत हमारे बगल में ही है, ज़्यादा दूर नहीं है, एनसीआर में ही पड़ता है आपका, ये हरियाणा रीजन है। तो यहाँ से जल्दी मैं पानीपत से तीन साम्राज्य प्रकंपी लड़ाई हुई है, पानीपत का प्रथम युद्ध, पानीपत का द्वितीय युद्ध और पानीपत का तृतीय युद्ध। प्रथम युद्ध बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुआ, दूसरा युद्ध अकबर और हेमू के बीच में हुआ और तीसरा युद्ध मराठों और अब्द अहमद शाह अब्दाली के बीच में हुआ। तो अहमद शाह अब्दाली भी बड़ा खूंखार था। और समझिए आप लोग आज वो सोचते हैं ना तालिबान तालिबान, निश्चित तौर पे उस क्षेत्र में कुछ अलग ही ऊर्जा है, जो आक्रांता आया उसने भारत को जीत ही लिया है ना। मैं नहीं कह रहा हूं तालिबानियों की औकात नहीं है कि यहां पे आके वो छींक भी जाए, है ना, लेकिन कहने का तात्पर्य है कि जो हमारा प्राचीन काल था, प्राचीन और मध्यकाल में इस क्षेत्र से जो उत्तर भारत का मैदानी क्षेत्र है ये हमेशा असुरक्षित बना रहा। कारण इसके पीछे हिमालयी दर्रे हैं, बहुत सारे हिमालयी दर्रे हैं, चाहे वो खैबर दर्रा हो, ये सब पाथवे देते रहे, लगातार पाथवे देते रहे। और जो एक तरीके से छिद्रित सीमा थी, उस समय के शासक भी विलासी होते थे, शासकों में संगठन नहीं था, उसका भी एक दुष्परिणाम ये निकला। लेकिन जब अंग्रेज ऑर्गेनाइज तरीके से इंडिया को कैप्चर करने आए, संगठित तरीके से भारत को जीतने आए, तो ये हमारा सबसे बड़ा दुर्भाग्य हुआ, क्योंकि अहमद शाह अब्दाली से पहले जितने भी लुटेरे आए थे, चाहे वो नादिर शाह रहा हो, चाहे वो महमूद गजनवी रहा हो, इन सबका हजार गुना से ज्यादा अंग्रेज यहां से लेकर के गए। ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी आप पढ़िए दादा भाई नौरोजी की, आपका खून खौल जाएगा। आप देखेंगे किस तरीके से भारत के पैसे को ये कहां ले जा रहे हैं, ब्रिटेन ले जा रहे हैं। वो यहां पे इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट भारत को लूटने के लिए किया जा रहा है, है ना। भारत के पैसे से ही ब्रिटेन की सरकार चल रही है। तो किस तरीके से हमारी अर्थव्यवस्था को तहस नहस कर दिया, हमारे हस्तशिल्प उद्योगों को तहस नहस कर दिया, हमारे देश का जो कल्चर था, जो हमारी संस्कृति थी, हमारी शिक्षा व्यवस्था, आज आप ढूंढ रहे हैं ना मैकाले पद्धति, तो मैकाले पद्धति इतनी जल्दी समाप्त नहीं होगी क्योंकि वो घोल के पिला दी गई है आप लोगों को और 200 साल तक पिलाई गई है, तब जाके आज आप अंग्रेजी को, अब न्यू एजुकेशन पॉलिसी में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बहुत अच्छा इनिशिएटिव लिया, बहुत अच्छा लगा। ये चीजें आप क्यों मैं आपसे बोल रहा हूं, क्योंकि आपका अपना कल्चर, आपकी अपनी संस्कृति आपको सुपर पावर बनाती है। कोई भी देश सुपर पावर, आज आप लोग चाइना की बात करते हैं, चीन ने क्या कर रखा है, उसने अपने कल्चर को छोड़ा नहीं है, अपने कल्चर को उसने एक्सपोर्ट किया है। वर्ल्ड के कहीं भी चले जाइए, आप सोमालिया चले जाइए, जिबूती चले जाइए, अफ्रीका के किसी भी कंट्री चले जाइए, अपने पड़ोस को देख लीजिए, चाहे श्रीलंका को देख लीजिए, म्यांमार को देख लीजिए, थाईलैंड को देख लीजिए, पाकिस्तान को देख लीजिए, हर जगह पे उसने अपना इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं थोपा बल्कि अपने कल्चर को थोप, थोप दिया। और एक चीज और बताऊं, आज आप इंडियन चाइनीज खाने लग गए हैं। हम चाइनीज नहीं खाते, लेकिन इंडियन चाइनीज भोजन भी इंडियन स्टॉल में, यानी उसके पीछे चाइनीज लग गया है, तो आपकी थाली तक चाइना आके बैठ गया। क्यों? क्योंकि उसने अपने कल्चर को एक्सपोर्ट किया। और चाइना ने अपनी भाषा को नहीं छोड़ा। मंदारिन विश्व में सबसे ज्यादा बोली जाने वाली भाषा है, अंग्रेजी से भी ज्यादा यदि विश्व में सबसे ज्यादा बोलते हैं लोग तो मंदारिन बोलते हैं, ये चीन की भाषा है। तो हमें भी अपने कल्चर, अपने संस्कृति को सर्वोपरि रखना चाहिए, हिंदी को सर्वोपरि रखना चाहिए। आप इंग्लिश रखिए, इंग्लिश को बोलिए भी, इंग्लिश को सीखिए भी, कोई बुराई नहीं है, लेकिन अपने कल्चर को यदि हम अपनी छोड़ देंगे तो हमारी जड़ें बड़ी खोखली हो जाएंगी, बहुत कमजोर हो जाएंगी। आने वाली पीढ़ी को हम दे के क्या जाएंगे? और जब हमारा कल्चर कमजोर होता है, आप यूरोप को देखिए ना, यूरोप ने पूरे विश्व में शासन कैसे कर लिया? यूरोप में पूरे विश्व में शासन कल्चर के दम पे किया, उसने कल्चर एक्सपोर्ट किया और लोगों ने कल्चर एडॉप्ट कर लिया। तो जब कल्चर एक्सपोर्ट किया जाता है, लोग एडॉप्ट करने लग जाते हैं, तो फिर क्या है, आधी लड़ाई तो यहीं पे जीत ली जाती है। इसलिए हमें हमारी संस्कृति, भारतीय संस्कृति को सबसे पहले अच्छे से समझना होगा, समझाना पड़ेगा कि ये कल्चर है कैसा। ये एक सामाजिक संस्कृति है, ये कोई हिंदू संस्कृति नहीं है, ये कोई धर्म विशेष की संस्कृति नहीं है, ये एक सामाजिक संस्कृति, एक मिली-जुली संस्कृति है, मिक्स्ड कल्चर है। यहाँ पे हर तरीके की चीजें हैं, विभिन्न त्योहार हैं, विभिन्न पर्व हैं, विभिन्न भाषाएं हैं। यहाँ पे हर 20 किलोमीटर में भाषा बदल जाती है। तो इस कल्चर को हमें एक्सप्लोर करना होगा इंटरनेशनली, ये बताना पड़ेगा कि वर्ल्ड में यदि सबसे पावरफुल कल्चर किसी का है, और ये वास्तव में बताने की जरूरत नहीं है, ऐसा है।
तो इंडियन कल्चर को जब तक हम एक्सपोर्ट नहीं करेंगे, इंडियन कल्चर को जब तक लोगों तक नहीं पहुंचाएंगे, तब तक कहीं ना कहीं पे भारत सुपर पावर बन ही नहीं सकता, कभी भी नहीं बन सकता। भारत को सुपर पावर बनाने के लिए जैसे योगा, योगा इंटरनेशनली चला गया, इंटरनेशनल योगा डे एक बहुत बड़ी उपलब्धि है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर योगा को एडॉप्ट किया गया। वैसे ही हमारे देश का अध्यात्म, हमारे देश का कल्चर, ये भी इंटरनेशनल लेवल पे एडॉप्ट किया जाए। हमारे देश का पहनावा, यदि हम वेस्टर्न कपड़े पहन रहे हैं तो इंडियन कपड़े पूरे विश्व में पहने जाए, ऐसा हमें लेकर के चलना पड़ेगा। जब हम ये लेकर के चलेंगे और अपने कल्चर से हम जुड़े रहेंगे, देखिए हमें अपनी कल्चर की पहचान खुद बनानी पड़ेगी, और जब ये चीजें हो जाएंगी, गवर्नमेंट की भी चीजें हो जाएंगी, तब देखिएगा बेहतर हो जाएगा। ठीक है, तो धीरे-धीरे बदलाव होता है, बदलाव के दौर से गुजर रहे हैं। यदि मैकाले ने 200 साल तक आपके दिमाग में अपने कल्चर को भरा है, अपनी संस्कृति को भरा है, अपने ज्ञान को भरा है, तो वो दो दिन में नहीं समाप्त हो जाएगा, 70 साल में नहीं समाप्त हो जाएगा। उसको भी समाप्त होते होते, सोशलाइजेशन होते होते सौ, सौ, डेढ़ सौ साल, दो सौ साल लग सकते हैं। लेकिन इसमें तीव्रता भारत के लोग लेकर के आएंगे, तब जाके चीजें होंगी। अब न्यू एजुकेशन पॉलिसी में काफी उम्मीदें दिखाई देती हैं कि ये इंडियन कल्चर को एक्सप्लोर करेगा। हमारा जो सिलेबस है, हमारा जो पाठ्यक्रम है, ये भारतीय संस्कृति ओरिएंटेड हो जाएगा और यहाँ पर राष्ट्रीय विचारधारा के साथ-साथ उन सभी पक्षों को ध्यान में रखा जाएगा जो देश की प्रगति में सबसे ऊपर बैठे होंगे। तो ये सारी चीजें जब आएंगी तब फिर सुपर पावर की रेस में हम भी खड़े होंगे। चलिए, ये तो रही अन्य बात, मैं यहाँ पे कुछ चीजें आपको, ये टॉपिक था, इसका आंसर बताइए आप लोग, ठीक है। निम्नलिखित में से किस एक ने सन 1875 में house of Commons, house of common, common जो है ब्रिटेन की क्या है, ये ब्रिटेन का क्या है, जैसे निम्न सदन है, जैसे हमारे यहाँ लोकसभा है वहां पे कॉमन सभा है, लोकसभा जैसे हमारे यहाँ है, लोकसभा पावरफुल है ना, वहां पे पावरफुल है कॉमन सभा। जैसे हमारे राज्यसभा है वहां पे लॉर्ड सभा है, है ना, तो ये ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे निम्नलिखित में से किस एक, किस एक ने सन 1875 में हाउस ऑफ कॉमन्स में एक याचिका प्रस्तुत करते हुए ब्रिटिश संसद में भारत के प्रत्यक्ष प्रतिनिधित्व, यानी कि इंडिया का कोई पर्सन वहां पर बैठे पार्लियामेंट में, उसकी मांग की। बताओ भाई आंसर, आ जाओ सभी लोग। वेरी गुड, बी वाले बहुत सारे लोग हैं यहाँ पे। हम्म, काफी लोग प्रयास कर रहे हैं, बी वाले ज्यादा हैं इसमें, डी वाले भी हैं। ये कौन है?
शिव आनंद कुमार। अब देख लो कंफ्यूजन कितना है, बी वाले भी हैं, डी वाले भी हैं। बी में दिया गया है द इंडियन एसोसिएशन। ये आपको इसलिए लग रहा है क्योंकि कांग्रेस से पहले ये बड़ी महत्वपूर्ण संस्था हुआ करती थी, इंडियन एसोसिएशन बाद में कांग्रेस में मिल गई। लेकिन इसका सही आंसर है डी, द पूना सार्वजनिक सभा। याद कर लो, IAS का प्रश्न है, IAS में भी पूछा गया है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आते हैं आपके, पूछे गए हैं। देखिए पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना 1870 में हुई थी। कब हुई थी इसकी? 1870 में हुई थी, 1870 में। पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना कब हुई थी? 1870 में। किसने की थी? एमजी रानाडे ने। एमजी रानाडे, ठीक है, एमजी रानाडे। और एक पर्सन और है आपके जीवी जोशी। एमजी रानाडे और जीवी जोशी, इन दो पर्सन ने किसकी स्थापना की? द पूना सार्वजनिक सभा की। तो ये ध्यान आपको रखना है। और इसी संस्था ने सबसे पहले अंग्रेजों के समक्ष या कॉमन सभा के समक्ष भारतीयों का ब्रिटिश संसद में प्रत्यक्ष, यानी कि भारतीय भी ब्रिटिश संसद में जाकर के बैठे हैं, क्योंकि ब्रिटिश संसद के द्वारा ही भारत के भविष्य की नीतियां बनाई जाती थी, योजना बनाई जाती थी। तो इसको लेकर के इस संस्था ने सबसे महत्वपूर्ण, सबसे पहले आवाज उठाई, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने आएगा, ये रहा अगला क्वेश्चन। भारत संघ इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक कौन थे? अब ये क्वेश्चन का आंसर तो आप लोग दे ही दोगे, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। इंडियन एसोसिएशन रट लेना, ये बहुत बार पूछा गया, कई जगह पूछा जाता है। सबसे महत्वपूर्ण, कांग्रेस से पहले सबसे महत्वपूर्ण संस्था थी ये। हम्म, ए वाले देखो भाई साहब, भीड़ हो गई ए वालों की, वाह। राज सिंह ने डी बताया है, डी ए ए। सभी लोग पार्टिसिपेट लें तो देखिए सभी लोगों को पार्टिसिपेट करना है। और यहाँ पे जितने बच्चे लाइव हैं एक बार लाइक कर दीजिए सभी लोग प्लेटफॉर्म को, लाइक करके अपनी उपस्थिति दर्ज कराएँ, है ना। अटेंडेंस के लिए लाइक बनाए गए आप लोग के, तो लाइक सभी को करना है, जो भी आता जाए लाइक करता जाए प्लेटफॉर्म को, ठीक है। चलिए, इतना पिंटू सा सवाल है, इतनी बार पढ़ा होगा, मैंने मास्टर वीडियो में भी पढ़ाया है आप लोगों को। इसका सही आंसर सुरेंद्र नाथ बनर्जी हैं, बाल गंगाधर तिलक। हाँ, थोड़ा सा इंडियन एसोसिएशन के बारे में जान लो। 26 जुलाई 1876 को इसका जन्म हुआ। कब हुआ? अब ये ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट संस्था है ये, क्योंकि कांग्रेस से पहले भारतीय भारत के स्तर पे इसी संस्था को सबसे ज्यादा वैल्यू प्राप्त थी। ठीक है, नेशनली सबसे वेल नोन संस्था कांग्रेस से पहले यही थी, इंडियन एसोसिएशन, यानी पूरे इंडिया का रिप्रेजेंटेशन करती थी ये संस्था। तो 26 जुलाई 2000, तो आप माफ करिएगा, 26 जुलाई 1876, पहले तो डेट याद कर लो, ठीक है। अब ये दो पर्सन थे, एक तो सुरेंद्र नाथ बनर्जी थे और दूसरे पर्सन कौन थे? आनंद मोहन बोस। दूसरे पर्सन का नाम है आनंद मोहन बोस। ये दो पर्सन ने मिल करके क्या किया? इंडियन एसोसिएशन का जन्म दिया, इसको बनाने का प्रयास किया। इसको बोलते हैं भारत संघ, ठीक है। स्थापना कहाँ हुई? कलकत्ता में की गई इसकी स्थापना, कलकत्ता में। तो यदि इस ऑप्शन में यहाँ पे आनंद मोहन बोस भी होता तो भी सही हो जाता, मान लो सुरेंद्र नाथ बनर्जी नहीं होता, आनंद मोहन बोस होता तो भी सही हो जाता। तो तत्कालीन समय में, यानी 1876 के समय में, कांग्रेस का भाई 1885 में, उससे पहले की बात कर रहे हैं, तो राजनीतिक संस्थाओं में, पॉलिटिकल पार्टीज में सबसे इंपॉर्टेंट रोल किसका था? इंडियन एसोसिएशन का था, ठीक है। तो कांग्रेस से पहले अखिल भारतीय स्तर की सबसे महत्वपूर्ण संस्था इंडियन एसोसिएशन थी। अब इसने महत्वपूर्ण कार्य क्या किए? सबसे पहले सिविल सर्विसेज जो परीक्षा थी, है ना, उस समय आईसीएस बोलते थे, इंपीरियल सिविल सर्विसेज, है ना। तो औपनिवेशिक जो आपकी सिविल सर्विसेज थी, सिटीजन सर्विसेज थी, उस सर्विसेज को सुधार को लेकर के डिमांड करने की इस संस्था ने सबसे पहला काम किया। इसके बाद इल्बर्ट बिल विधायक, इल्बर्ट बिल विधेय विवाद जो है अठारह में आया था, है ना। लॉर्ड रिपिन थे इस समय, और लॉर्ड रिपिन के टाइम पीरियड पे एक बिल आया था जिसके तहत ब्रिटिशर्स के, अंग्रेजों के मुकदमे को सुनने के लिए भारतीय जजों को भी अधिकार दे दिया गया, जिसका एक व्यापक विरोध देखने को मिला हमें। तो इल्बर्ट बिल विधेयक विरोध का विरोध इन्होंने किया था, ठीक है। इल्बर्ट बिल विधेयक विवाद को लेकर के भी इसने आंदोलन चलाया था। तो इंडियन एसोसिएशन ने में जमींदार वर्ग ज्यादा नहीं था, बल्कि भारतीय मध्यम वर्ग बहुत ज्यादा था। तो इसमें रिप्रेजेंटेशन किसका था? भारतीय मध्यम वर्ग का। तो इसको याद कर लेना है, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखिए कितनी बार ये क्वेश्चन अगेन पूछा गया है, ठीक है। नेक्स्ट ये कितनी बार क्वेश्चन आपका पूछा गया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चार आपका है। अब आप लोग सब बता ही देंगे इस क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर चार तुरंत बताइए, बता ही देंगे, मैं ही बता देता हूं। इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक ये है आपके एस एन बनर्जी, यानी कि ठीक है सुरेंद्र नाथ बनर्जी, अभी हमने इन्हीं के बारे में चर्चा की। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, चार हो गया, चार के बाद पांच, ठीक है। देखो अगेन फिर से एक क्वेश्चन पूछा गया जा रहा है आपसे, ठीक है, बताइए इसके बारे में फिर से। पांचवा नंबर क्वेश्चन, का राष्ट्रीय कांग्रेस से पूर्व सबसे प्रमुख संस्था कौन थी? बंगाल ब्रिटिश इंडियन सोसाइटी नहीं, ईस्ट इंडिया एसोसिएशन नहीं, यंग बंगाल एसोसिएशन नहीं, इंडियन एसोसिएशन ऑफ कलकत्ता या भारत संघ, जो अभी बात की, तो इसका डी होगा। अभी बात हुई कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं बोल रहा हूं कि आपको इसको याद करना चाहिए, ठीक है। अब चलिए सुरेंद्रनाथ बनर्जी को लेकर के एक क्वेश्चन है आपका, ये अगला क्वेश्चन है, सुरेंद्रनाथ बनर्जी को किस वर्ष भारतीय सिविल सर्विसेज से हटाया गया था? बताइए, किस वर्ष हटाया गया था? वेरी गुड, देखिए कितने सारे क्वेश्चन आ रहे हैं। चलिए आप लोग के काफ़ी लोगों ने आंसर दे दिया, लेकिन बहुत लोगों का गलत है इसमें। सही आंसर है 1874। अब देखो सुरेंद्रनाथ बनर्जी के बारे में दो बातें सुन लो। सुरेंद्रनाथ बनर्जी भारत के दूसरे भारतीय थे जिन्होंने आईसीएस का एग्जाम उत्तीर्ण किया था, ठीक है, जिसकी तैयारी कर रहे हो ना अभी, पहले आईसीएस होता था ये, तो ये सेकंड इंडियंस थे, दूसरे भारतीय थे। पहला भारतीय कौन था बताइए भाई, पहला भारतीय कौन था जिसने आईसीएस का एग्जाम क्वालिफाई किया? पहले भारतीय का नाम बताइए जिसने आईसीएस का एग्जाम क्वालिफाई किया, बताइए। भारत का पहला व्यक्ति जिसने आईसीएस का एग्जाम क्वालिफाई किया, नाम बताइए आप सभी, पूरा नाम। आपको इनकी फोटो देखनी चाहिए, मैं प्रयास करता हूं कि मैं इनको आप लोगों को दिखाऊं, ठीक है। बड़े इंस्पिरेशन है और मैं भी बहुत इंस्पायर रहता हूं इनसे, आप लोगों को भी इनसे प्रेरणा लेनी चाहिए।
हाँ, ये है वो पर्सन सत्येंद्रनाथ टैगोर। ये पहले इंडियन हैं जिन्होंने सिविल सर्विसेज को ज्वाइन किया था, ठीक है, सत्येंद्रनाथ टैगोर। दूसरे कौन है आपके? सुरेंद्रनाथ बनर्जी। सत्येंद्रनाथ टैगोर बिल्कुल लिख लो, ठीक है, बिल्कुल इनको लिख लो, ठीक है। बाकी अभी इनसे भी क्वेश्चन को जो पूछे जाएंगे उस पर हमारा डिस्कशन होगा, इनसे भी जो प्रश्न पूछे जाएंगे आगे हम डिस्कस करेंगे। तो सुरेंद्रनाथ बनर्जी द्वितीय भारतीय थे जिन्होंने आईसीएस का परीक्षा उत्तीर्ण किया और इनकी नियुक्ति जो हुई थी वो सिलहट वाले क्षेत्र में हुई थी। पहले अब तो सिलहट वाला क्षेत्र आपका असम रीजन पे आता है, पहले बांग्लादेश वाले क्षेत्र में आता था। तो सिलहट में ये असिस्टेंट मजिस्ट्रेट के पद पर ये सबसे पहले पोस्टेड हुए थे सुरेंद्रनाथ बनर्जी। लेकिन यहाँ पर कई सारी इनकी मामूली भूलें हुई, कुछ सांप्रदायिक दंगे हुए इनके कार्यकाल में, इसके कारण से 1874 को इन्हें हटा दिया गया। यानी अंग्रेजों ने बहुत छोटी सी मामूली भूल के कारण से इनको क्या किया, इनके पद से इनको हटा दिया। सुरेंद्रनाथ बनर्जी को 1874 को उनके पद से हटा दिया गया। तो सुरेंद्रनाथ बनर्जी को 1874 को भारतीय सिविल सर्विसेज से हटाया गया, ठीक है, ध्यान रखिएगा ये क्वेश्चन। और भारत सुरेंद्रनाथ बनर्जी के बारे में और सत्येंद्रनाथ टैगोर के बारे में भी आपको चीज़ों को याद रखना चाहिए। हाँ, ये देखिए, अब अगला क्वेश्चन भी आपका पूछा गया IAS में, देखो सेम क्वेश्चन को रिपीट किया गया। निम्नलिखित में से भारतीय नेताओं में से कौन एक है जो कि ब्रिटिश इंडियन सिविल सर्विसेज द्वारा बर्खास्त किया गया? बर्खास्त मतलब सर्विस खत्म। तो ये तो आपके प्रथम है, पहले सत्येंद्रनाथ टैगोर है, दूसरे आपके सुरेंद्रनाथ बनर्जी हैं। तो इसका सही आंसर होगा आपका, ठीक है, क्लियर है, सबको पता है, बी ऑप्शन सही होगा, बी ऑप्शन सही होगा। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने है। अभी मैंने इसके बारे में चर्चा भी की थी, लेकिन देखते हैं कितने लोग बता पाते हैं। ये रहा अगला क्वेश्चन आपके सामने। सुरेंद्रनाथ बनर्जी द्वारा स्थापित उस संगठन का नाम बताइए जिसका 1886 में इंडियन नेशनल कांग्रेस में विलय हो गया। बताइए भाई।
ठीक है, क्लियर है, क्लियर है, सबको पता है इंडियन एसोसिएशन मैंने आपको बताया। तो इंडियन एसोसिएशन का 1886 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है ना, तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जन्म हुआ था आपका दिसंबर 28 दिसंबर 1885 को, और उसके अगले साल ही इंडियन एसोसिएशन जिसका जन्म हुआ था 26 जुलाई 1876। भूलिएगा मत, 26 जुलाई 1876 रट लेना है आपको। 26 जुलाई 1876 को सुरेंद्रनाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस, इन दोनों ने क्या किया था, इंडियन एसोसिएशन को जन्म दिया था। तो भारत संघ की स्थापना कलकत्ता में हुई थी, इंडियन एसोसिएशन की स्थापना कलकत्ता में हुई थी, और भारतीय राष्ट्रीय सम्मेलन इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस का आयोजन भी इनके द्वारा अठारह सौ तिरासी में किया गया था। और सुरेंद्रनाथ बनर्जी की अध्यक्षता में इंडियन एसोसिएशन के लगातार अधिवेशन होते रहे, और इसका दूसरा अधिवेशन कलकत्ता में हुआ था। और यहीं से धीरे-धीरे जो है कहीं ना कहीं पे जब इन्होंने देखा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस एक बड़ी संस्था के तौर पे आ चुकी है और उसका भी वही उद्देश्य है, तो सुरेंद्रनाथ बनर्जी के द्वारा 1886 में राष्ट्रीय, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पर इंडियन एसोसिएशन का विलय कर दिया गया 1886 में। ठीक है, तो स्वतंत्र रूप से काम करने की जरूरत नहीं लगी उन्हें। उन्हें लगा कि जब दोनों संस्थाओं का मूल उद्देश्य एक ही है तो भारतीय एकता की भावना की को एक एकजुट करने के लिए इन्होंने क्या किया, सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने इंडियन एसोसिएशन को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में मिला लिया। ठीक है, क्लियर है, तो ध्यान रखिएगा, एक बहुत बड़ा योगदान है। क्लियर है बच्चों, सभी को स्पष्ट है, क्लियर है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये। ठीक है, चलिए एक दो क्वेश्चन और आपको करवा देता हूं, इसके अंतर्गत दो क्वेश्चन और करेंगे हम लास्ट। राजनीतिक सुधारों को लेकर के विरोध करने वाले पहले भारतीय, हाँ, राजनीतिक सुधारों को लेकर विरोध करने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो ये बड़ा पिंटू सा क्वेश्चन है, इसको तो आप सभी जानते ही होंगे, है नहीं कुछ इसमें, बताइए भाई, सबको पता है ये। राजनीतिक सुधारों को लेकर विरोध करने वाले पहले भारतीय कौन थे? नाइन का ए, कुछ सी वाले भी हैं, ए वाले भी हैं, बी वाले भी हैं, देख रहे हैं इस तरीके से। आलोक राजपूत ने कहा राजा राममोहन राय, ठीक है, सही आंसर राजा राममोहन राय ही है। राजा राममोहन राय भारत में धार्मिक सामाजिक और राजनीतिक, इन तीनों को लेकर के कहें, तीनों के सुधारों को लेकर के इन्होंने लगातार विरोध भी किया और सुधार को क्रमिक तौर पे धीरे-धीरे आगे बढ़ाने के लिए ब्रह्म समाज की स्थापना की। तो धार्मिक सुधार के लिए ब्रह्म समाज, एकेश्वरवाद है ना, एकेश्वरवाद की बात वहीं वहां पर हुई। और इसके बाद सामाजिक तौर पे जो कुरीतियां थीं, जो बहुत सारी रूढ़िगत प्रथाएं थीं, उनको भी समाप्त करने का प्रयास किया। तो पहले भारतीय थे राजा राम मोहन राय, जिन्होंने मानवाधिकारों की बात कही, लोकतांत्रिक मूल्यों की बात कही और इंडियन डेवलपमेंट पे भारतीय ग्रोथ को लेकर के इन्होंने कई सारे लेख लिखे कि कैसे भारत का विकास किया जा सकता है। और एक चीज और ध्यान रखिएगा, मुगल सम्राट अकबर था इस समय, अकबर द्वितीय, ध्यान रखिएगा, मुगल सम्राट अकबर द्वितीय के प्रतिनिधि बनकर के ब्रिटेन गए थे, क्योंकि मुगल सम्राट अकबर द्वितीय की पेंशन रोक दी गई थी। ठीक है, तो ये एक पहले व्यक्ति हैं जो कि विदेश गए, फॉरेन गए, और किसको लेकर के गए, मुगल सम्राट का प्रतिनिधि बनकर के। तो ये भी ध्यान रखिएगा। बिपिन चंद्रपाल के बारे में आप सब जानते हैं, बिपिन चंद्रपाल ने लिखा है कि भारत में राजनीतिक स्वतंत्रता का संदेश सबसे पहले राजा राम मोहन राय ने दिया, और कई सारे इतिहासकार ये भी मानते हैं कि भारत में राजनीतिक स्वतंत्रता के लिए सुरेंद्रनाथ बनर्जी भी वो व्यक्ति थे। लेकिन इसका सही आंसर जो होगा वो सही आंसर आपका सी ही होगा, जब ये दोनों होंगे। तो सुरेंद्रनाथ बनर्जी को भी कई जगह चर्चा की जाती है, क्योंकि लैंड होल्डर सोसाइटी और जमींदारी आंदोलन जो है वो तो पहली संस्था के तौर पे उभर के सामने आया था, लेकिन इंडियन एसोसिएशन का भी बहुत बड़ा योगदान था। लेकिन राजा राममोहन राय ने हर एक दिशा पे काम किया। ठीक है, तो राजा राममोहन राय पहले भारतीय थे, ये ध्यान रखिएगा। क्लियर है सभी बच्चे, सभी लोग स्पष्ट हैं, क्लियर हैं ये? ठीक है, लास्ट क्वेश्चन आप लोगों को मैं दे रहा हूं और ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, मुझे उम्मीद है कि आप लोग इस क्वेश्चन को करने का प्रयास करेंगे। ठीक है, अगली क्वेश्चन है एक क्वेश्चन नंबर दस आपके सामने है, निम्नलिखित में संगठन के आधार पर क्रमवार सजाइए, कौन सा संगठन पहले आया, कौन सा संगठन बाद में आया, ये चीज आप लोग को बतानी है। ठीक है, अब जब तक आपको पता नहीं होंगी, एक दो तो मैंने बता दिया इसमें, इंडियन एसोसिएशन का तो आपको पता होगा, छब्बीस जुलाई अठारह सौ छिहत्तर मैंने बता रखा है। अब बाकी आपको यदि पता है तो सजा दोगे, नहीं पता तो बस सर में हाथ रख लीजिएगा, आसपास दीवार हो तो थोड़ा सा एक दो बार सर में, है ना। <laughs> अब इसमें पता नहीं वाले बहुत सारे होंगे, पता है मुझे।
दीवार पे सर मत मारिएगा, <laughs> नहीं बाद में कहिएगा कि सर सर मरवा रहे। ठीक है, चलो आगे बताएं। हाँ तो देखो अब इसको समझो। देखो जो क्रोनोलॉजिकल वाले हैं ये हैं फैक्चुअल, और इसमें आप कुछ नहीं कर सकते, तुक्का उक्का मत मारने की कोशिश करना, ठीक है। तुक्का तब मारा जाता है जब दो सही हो, फिफ्टी फिफ्टी का खेल रहता है, तब भी फिफ्टी परसेंट गलत होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। ये झारखंड लोक सेवा आयोग में पूछा गया क्वेश्चन था। तो अब देखो एक बार समझ लेते हैं। बॉम्बे एसोसिएशन जो आपका है अगस्त अठारह सौ बावन में बना था। लिखते जाओ अब, ठीक है, आपको जब तक पता नहीं होगा तब तक नहीं कर पाओगे। किसने बनाया था? दादा भाई नौरोजी के द्वारा बनाया गया था। बनाया किसने था उसका भी नाम लिख लो, दादा भाई नौरोजी ने बॉम्बे एसोसिएशन बनाया अगस्त अठारह सौ बावन में। अगस्त अठारह सौ बावन में कब बनाया? अगस्त अठारह सौ बावन में। इसके बाद इंडियन लीग, ये शिशिर कुमार घोष ने बनाया था। इंडियन लीग को शिशिर कुमार घोष ने बनाया, शिशिर कुमार घोष की संस्था ये, ठीक है। तो इंडियन लीग और इंडियन एसोसिएशन दोनों अलग-अलग संस्थाएं हैं। ये संस्था बनी आपकी सितंबर 1875 को, ठीक। तो तीन संस्थाएं डिकोड हो गई अब आपकी। तब भी ये पता होना चाहिए, जब तक ये नहीं पता होगा नहीं हो पाएगा। तो दक्षिण भारत के एक पर्सन थे एस रामास्वामी मुदलियार, एस रामास्वामी मुदलियार, तीन चार लोग थे। पहले एक बार नाम आप सबका नाम सुन लीजिए, एस रामास्वामी मुदलियार, ठीक है। एक अगले पर्सन थे बी राघवाचारी, फिर जी सुब्रमण्यम और पी आनंद चार्लू। इनके द्वारा मई अठारह सौ चौरासी में, मई अठारह सौ चौरासी में इस संस्था का जन्म दिया गया, मद्रास महाजन सभा का। अब बस क्रम आप लोगों को पता कर लीजिए। सबसे पहले बंबई बना, ठीक है, तो नंबर एक सबसे पहले आपका बंबई बना। इसके बाद दूसरे नंबर पे 1875 की बात है तो चौथा नंबर आएगा। इसके बाद आपका तीसरा नंबर आएगा, इसके बाद आपका दूसरा आएगा, डी सही है इसका। इधर उधर गोल गोल घुमा रहे थे आप, ठीक है, इधर गोल गोल घुमा रहे थे। अब ये रट लो, ये सारी की सारी संस्थाएं रट लो। बॉम्बे एसोसिएशन अगस्त अठारह सौ बावन, स्थापना दादा भाई नौरोजी, स्थापना दादा भाई नौरोजी। मद्रास महाजन सभा मई अठारह सौ चौरासी, मद्रास महाजन सभा मई अठारह सौ चौरासी। इंडियन एसोसिएशन 26 जुलाई अठारह सौ छिहत्तर, इंडियन लीग शिशिर कुमार घोष। रट लो, काम आएगा, ठीक है। सभी को ये मेरी तरफ से सुझाव है, सलाह है। तो ये रहा आज के लिए आप लोगों का याद कर लीजिएगा जो हमारा एक कार्यक्रम है। ये क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि आप लोगों को भूल जाते हैं। यदि आपने आज मेरी क्लास कर ली है तो कम से कम ये डेट, तिथियां ये आपके दिमाग में बैठ जाएंगी और एग्जाम में आएंगी तो आप गलत करके नहीं आओगे, गारंटेड कहता हूँ, ठीक है। तो ये आपका हो गया आज का ये वो प्रश्न जो आपके इतिहास के पूछे जाने की अपार संभावना है, व्यापक संभावना है और जो पूछ।